संत स्री सिंगाजी महाराज का 502 प्रकाटिय महसौ सोसल डिस्टेंसिंग के साथ मनाये गया समीति सदस्य चेतन यादोओन ने बताया कि संत सिंगाजी महाराज के जन्मो सो को पौंच सदस्यों के साथ मंदिर पुजारी के सा सामझ इक दूरी का परन करते हुए सुवब 5 बजे अ महाभिशे करके संट्र सिंगाजी महाराज की महारती की गई संट्र सिंगाजी महाराज की काउन लिटर दूद पंचामरस से किया गया 101 किलो फूलों के द्वारा प्राकारतिक रूप से सजाय गया महानदीजी के घर से संत्र सिंगाजी महाराज के निसान ध्वज पताका मांदीर तक चड़ाई गई जुलवानिया से रवीब महाजन के रिपोर्ट संत श्री सिंगाजी महराज का आज 502 प्राकटे महस्तों मना गया जिसमें सासन के दिशान देशों का पूरी तावर से पालन करते हुए समिति के पास सदस्यों एवं मंदिर कुजारी जी के द्वारा संत श्रीजी का कि काउन लिटर दूश्य अभी से एवं 101 किलो प्राकटे फुलों के सास अज्जा कर संत श्रीजी की महारती की गई एवं हलवे का प्रसाजी का भोग लगाया गया और मैं सभी सिंगा जी महराज क आने में खुक्तों से निवेदन करता हूं और नियमर अपिल भी करता हूं आने वाली 23 तारीक को संति सिंगाजी धर्मजागरान समेति के तत्वाधान में गूगल मीट पे ऑनलाइन समेलन का कभी समेलन का आयोजन रखा गया है अथा आपको बहुत जल्दी उसकी सूचना देदी जाएगी और भी संति सिरी के बारे में आपको जानना है तो आप इस कभी सम्विलन के सहवागी जरूर बने जैसिंगाजी मैं आशिश नाइक संसिंगाजी धर्म जागन समिती ग्राम खजूरी से आज संसिंगाजी महराज का 502 जन्मों सो प्राकट उत्सव हमने खजूरी में मनाया प्रतिवर्स बड़े हरसो उल्लास के साथ ये उत्सव मनाया जाता है किन्टु बिगर दो वर्सों से इस करोना मह री करन इसे छोटे रूप में मनाया जाकर आज सोसल डिस्टेंशिंगा पालन करते हुए केवल अउप्चारिक लूप से संसिंगाजी भाराज का महां भीष्यक और पूझन और ती कर संसिंगाजी महराज के विशेश रंगार कर आज संसिंगाजी भाराज के चर्णों में प्रार्खनागी की संसिंगाजी भाराज इस महामारी को संपूर्ण विश्व से शिग्र नस्ट करें तथा सभी भक्तों से निवेदन है कि आज शायम के समय अपने मुख्य द्वार पर दो दिपक जलाकर संसिं प्रण्टेलन कायरेजन भी किया गया है जिसमें हमारे ख्षेत्र के राज्य सभा सांसर डॉक्तर सुमेर सिंग जी सोलंकी मुख्याथिकी होंगे तथा साथ ही इस कारेक्रम की अदिक्ष्ता श्री संभू सिह जी मनहर अंतराष्टे कभी करेंगे जिसमें हमारे देश देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें